नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Vrishabha Rashi वालों का आने वाला दिन यानी कि ग्यारह April दो हज़ार इक्कीस का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले समय में Vrishabha Rashi वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp Number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध कैसा होगा। मित्रों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका का साथ, उनका सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके कारण आने वाले समय में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय की बात करें तो व्यापार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके कामकाज में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा की बात करें तो शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से आपको बचना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने समय के महत्व को यदि आप नहीं समझते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। आपके लिए भाग्यशाली अंक है पाँच यानी कि फाइव। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अनंत मूल की जड़ को लाल कपड़े में लपेटकर अपने पास रखना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।